नमस्कार साथियों, स्वागत है आपको चैनल सक्सेस इन में। साथियों, आज हम लेकर क्या है modern_history के टॉप 40 क्वेश्चन जो कि 1857 की क्रांति से जुड़ा हुआ है। आपको पता है कि बीपीएससी के द्वारा जो प्रधान शिक्षक की परीक्षा होने वाली है उसमें स्पष्ट रूप से सिलेबस में नोटिस किया गया है कि आपको जो हिस्ट्री से 10 प्रश्न पूछे जाएंगे वो 1857 की क्रांति के बाद से ही पूछे जाएंगे। तो आज हम लेकर क्या है दो वीडियो आपको मिलेगा 1857 की क्रांति का। एक भी प्रश्न आपको इस 10 नंबर में जो है 10 नंबर के जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो 1857 से लेकर के 1947 तक, तो एक भी प्रश्न यदि आप नहीं छोड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल पूरा वीडियो को देखा कीजिए। कल जो है सो साइंस का प्रश्न, मतलब वीडियो अपलोड किया गया था, मात्र 20 प्रश्न थे और उसमें हम लास्ट प्रश्न एक पूछे थे कि धान, लास्ट का हमने आंसर नहीं बताया था, धान में जो खैरा रोग होता है वो किसकी वजह से होता है, किस चीज़ की कमी की वजह से होता है, तो उसमें जो है जिंक के वजह से होता है। कई लोगों के द्वारा जो है सो कमेंट में जवाब दिया गया, बहुत सारे लोगों ने जवाब नहीं दिया, ठीक है। तो आप लोग भी पूरा कंप्लीट वीडियो देखा कीजिए, एक न एक प्रश्न हम छोड़ देंगे जिसको आप लोग कंप्लीट यानी कि उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दिया कीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं, पहले प्रश्न को देखेंगे। उससे पहले थोड़ा सा ये जान लीजिए कि यदि आप जो है बीपीएससी प्रधान शिक्षक की लाइव क्लास करना चाहते हैं, यदि सीटीईटी की क्लास करना चाहते हैं तो यहाँ जो दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करके जानकारी पूरा प्राप्त कर सकते हैं या कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो प्रयास कीजिए व्हाट्सअप से ही काम चल जाए तो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो बिल्कुल सारे मटेरियल भी प्रोवाइड कराए जाते हैं, सब कुछ एकदम से, ठीक है। चलिए लाइव क्लास भी दिया जाता है। तो पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न हमारा कहता है 1857 का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था। देखिए 1857 का जो विद्रोह है ये कहाँ से शुरुआत हुआ था, तो शुरुआत जो हुई थी ये आपको मेरठ से शुरुआत हुआ था, ठीक है। कहाँ से? मेरठ से शुरुआत हुआ था। चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें आपको सही आंसर जो है वही आप तक पहुंचाया जाएगा। चलिए आगे देखिए कहता है दूसरा नंबर 1857 की क्रांति जो है यानी विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था। तत्कालिक कारण क्या था कि छोटे बड़े सारे प्रश्नों को हमने इसमें समाहित किया है, इसलिए 80 प्रश्न है, 80 प्रश्न देख लीजिए, 1857 क्रांति पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो 1857 विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था? देखिए चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना, बस यही, यही जो है तत्कालिक कारण था। तत्कालिक कारण क्या था? तो चर्बी वाला कारतूस का प्रयोग करना। चूंकि जो हिंदू और मुस्लिम दोनों में, हिंदुओं में, आ, मतलब ये, आ, अफवाह फैल गई कि जो कारतूस है उसमें गाय का चर्बी दिया हुआ है और मुस्लिमों में ये जो है सो, अ, मतलब अफवाह फैला कि इसमें सुअर की चर्बी दिया हुआ है, ठीक है। तो इसी को लेकर के हिंदू मुस्लिम सारे लोग एकत्रित हो गए और, अ, सब लोगों ने विद्रोह की शुरुआत कर दी, ठीक है। तो याद रखिएगा चर्बी वाले कारतूस। आगे देखिए क्या कहता है, वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग से इनकार कर दिया? पहला भारतीय सिपाही कौन था? तो निश्चित रूप से याद रखेंगे मंगल पांडे थे। कौन थे? मंगल पांडे थे पहले भारतीय जिन्होंने क्या किया था, एकदम इनकार कर दिया था चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग से। तो शुरुआत कहीं ना कहीं से तो करनी ही होती है, तो इन्होंने शुरुआत किया। दूसरा देखिए अगला, अगला प्रश्न कहता है मंगल पांडे जिसने अकेले 1857 ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया संबंधित था, यह किस रेजिमेंट से संबंधित थे? तो 34वें जो है नेटिव इन्फेंट्री, इन्फेंट्री जो था वहां से संबंधित थे, 34वें रेजिमेंट से संबंधित थे, ठीक, ध्यान रखिएगा। बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल जो है 1857 के विरोध, विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर से किया था? तो बे-, बेगम जो हजरत महल थी ये आपको लखनऊ से इन्होंने शुरुआत करी थी। कहाँ से? लखनऊ से इन्होंने नेतृत्व किया था। बिहार की भी बात करेंगे हम लोग, बिहार में भी देखेंगे कि इन्होंने कहाँ से नेतृत्व किया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 क्या कहता है आपका, अठारह की क्रांति के समय में जो गवर्नर थे वो कौन थे, गवर्नर जनरल कौन थे? तो जो गवर्नर जनरल थे वो आपको डलहौजी दिया हुआ है, बेंटिंक दिया हुआ है, कैनिंग दिया हुआ, लिटन दिया हुआ है, तो कौन थे? याद रखिएगा लॉर्ड कैनिंग थे गवर्नर जनरल। कौन थे गवर्नर जनरल? तो लॉर्ड कैनिंग। अठारह की क्रांति के समय जब गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग थे। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन कहता है सेवन नंबर कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह निम्न नेताओं में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया? तो जो शुरुआत करेगा बलिदान तो उसी को देना पड़ेगा, नहीं जो शुरुआत किया तो पहला तो बलिदान वहीं पर उन्हीं को देना पड़ेगा। याद रखिएगा मंगल पांडे ने शुरुआत करी थी चौंतीसवें रेजिमेंट से और ये जो है आपको इन्हीं को बलिदान भी देना पड़ा था। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न को। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है, देखिए कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर से, कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किसने किया था? अगर बात करें कानपुर की तो कानपुर से जो है नाना साहब के द्वारा नेतृत्व किया गया था। ठीक है, नाना साहब के द्वारा किया गया था। ठीक है, आगे बढ़िए, शुरुआत नाना साहब के द्वारा ही किया गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा था? सबसे महत्वपूर्ण तत्व कहता है, क्या नाना साहब का नेतृत्व था, झांसी की रानी का नेतृत्व था, या बहादुर शाह का सहयोग था, या हिंदू मुस्लिम एकता था? तो बिल्कुल हमने शुरू में ही कहा था आपको कि जो हिंदू लोगों में ये अफवाहें थी कि गाय की चर्बी जो है उसमें डाली गई है, और मुस्लिम लोगों में यही अफवाह थी कि सुअर की चर्बी उसमें डाली गई है। ठीक है, और इस वजह से चूंकि मुंह से खींच करके फेंकना होता था कारतूस को, इस वजह से सभी लोगों ने क्या किया था, मिल करके विरोध किया था। ठीक है, तो हिंदू मुस्लिम एकता जो है प्रमुख तत्व था इसमें से। रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? देखिए रानी लक्ष्मीबाई का अगर मूल नाम की बात कर लें तो उनका मूल नाम था मणिकर्णिका। क्या नाम था? मणिकर्णिका। रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम मणिकर्णिका, याद रखिएगा। भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग ने क्या किया था? देखिए शिक्षित मध्यम वर्ग जो थे वो ना ही सपोर्ट किया था, ना ही समर्थन दिया था, और ना ही विरोध किया था, ना ही विरोध किया था, यानी इसको कह सकते हैं कि तटस्थ रहा था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। ठीक है, ना ना विरोध किया और ना ही समर्थन किया, जैसे थे वैसे अपना चुपचाप शांति से देखते रह गए कि आखिर होता क्या है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, अगला क्या कहता है देखिए। हाँ देखिए ये क्वेश्चन जो है आपका थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है। कथा निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है मंगल पांडे बैरकपुर बंगाल में स्थित चौंतीसवीं रेजिमेंट इन्फेंट्री के एक सिपाही थे, बिल्कुल सही बात है। वह पहला भारतीय सिपाही था जिसने एनफील्ड राइफल जिसमें चर्बी लगे हुए कारतूस का कारतूस का प्रयोग हुआ था। ठीक है, ये भी सही बात है कि उन्होंने उसका मतलब प्रयोग करने से इनकार किया था, ये भी सही है। तीसरा है मंगल पांडे ने उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को सार्जेंट मेयर यूजसन को गोली मार दिया था और लेफ्टिनेंट जो लेफ्टिनेंट जो थे उनकी तलवार, उनको तलवार से उनकी हत्या कर दी थी। ठीक है, चौथा है कि जो विद्रोह के आरोप में मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी की सजा दी गई थी। उपरोक्त कथन में से कौन से कथन सही है ये चुनना है। ठीक है, कौन से कथन सही है ये चुनना है। तो अगर बात कर लें तो चारों के चारों कथन सही है आपको, एक दो तीन चार। पहला जो था आपका वो बैरकपुर वाला, ठीक है, ये आप देख रहे हैं पहला जो है बैरकपुर चौंतीसवें रेजिमेंट, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। और उसके बाद क्या जो प्रथम व्यक्ति वो थे कि जिन्होंने चर्बी वाले कारतूस का जो है प्रयोग करने से इनकार किया था। तीसरा उन्होंने उन, जो उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को सार्जेंट मेयर जो यूजसन था उसको गोली मार करके हत्या कर दिया था और लेफ्टिनेंट को उन्होंने लेफ्टिनेंट को तलवार से हत्या कर दी थी। और साथ ही साथ विद्रोह के आरोप में मंगल पांडे को आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को उनतीस मार्च से लेकर के आठ अप्रैल की घटना देख लीजिए, मात्र नौ से दस दिन इसमें आ जाता है और इसमें इनकी जो है सो इनको फांसी की भी सजा दे दी गई थी। यानी एक दो और तीन चार, चारों के चारों सही हैं। यानी आप ये कह सकते हैं कि शुभारंभ जो हुआ उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को हुआ था, यानी ठीक है दस मार्च को ऐसे शुरुआत हुई थी, लेकिन ये मारने की घटना जो यूजसन को उन्होंने मारा था उनतीस मार्च को और आठ, आठ अप्रैल को इनको फांसी दे दी गई थी। आइए आगे देखते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? ब्रिटेन का प्रधानमंत्री जो थे वो लॉर्ड कौन थे? पामस्टर्न थे, पामस्टर्न, ठीक है, लॉर्ड पामस्टर्न थे, याद रखेंगे। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, ये भी प्रश्न पूछे जाते हैं। अब देखिए यहाँ सूची एक को सूची दो से मिलान करना था। सूची में मतलब हो गया आपको ऐसे ए बी और सी डी होना चाहिए था और ऐसे ही सामने में एक दो और तीन चार होना चाहिए था, लेकिन थोड़ा सा सूची जो है सो ऊपर नीचे एडजस्टमेंट सही से नहीं हुआ है। लेकिन देख लीजिए यहाँ पर ए में क्या है आपका मेरठ है, ए में क्या है मेरठ है, बी में क्या है तो दिल्ली है, बी में दिल्ली है। चूंकि देखिए बीपीएससी एग्जाम लेगा तो इसलिए ये नहीं समझना है कि एकदम ऐसे ऐसे प्रश्न ही पूछे जाएंगे। उसके बाद बरेली है। अब देखिए सूची टू में क्या दिया गया है, सूची टू जो है आपका विद्रोह का नेता का नाम दिया गया है। एक में है कदम सिंह, एक में क्या है कदम सिंह, दूसरा में क्या है तो बहादुर शाह जफर है, बहादुर शाह द्वितीय है, बहादुर शाह द्वितीय है। और तीन नंबर में क्या है राव तुलाराम है, तुलाराम है। और चार नंबर में खान बहादुर खान है। अब यहाँ मिलाना है कौन कहाँ से संबंधित थे, कौन कहाँ से संबंध रख, रख रहे थे, ये मिलाना है आपको। तो इसको अगर देखेंगे तो पहला का बिल्कुल आपका जो है मेरठ से, मेरठ जो था आपका, ठीक है, यहाँ से, यहाँ से आपको कदम सिंह ही थे, ठीक है, कदम सिंह ही थे विद्रोह करने में सहयोग देने वाले, ठीक है। और दूसरा है यहाँ पर देखिए दिल्ली, दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में आपको एकदम बहादुर शाह द्वितीय ही था। और हरियाणा की बात कर लें तो हरियाणा में कौन थे तो ये आपको तुलाराम ही थे, ठीक है, राव तुलाराम। और बरेली से खान बहादुर खान था। तो ये बिल्कुल आपका सही आंसर है और सीधे एक दूसरे के मतलब सामने वाला ही आंसर आपका सही है। एक का ए हो जाएगा, दूसरा का मतलब ए का एक हो जाएगा, बी का दूसरा हो जाएगा, सी का तीसरा और डी का चौथा हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसको भी देख सकते हैं। आगे देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति यानी कि में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया था, यानी पंजाब में किसने विद्रोह किया था, ये पंजाब की अब बात करें तो ये पंजाब में जो है जो नामधारी सिख थे उन्होंने ही किया था, ठीक है, नामधारी सिखों के द्वारा ही विद्रोह किया गया था। अकाली सिख के द्वारा नहीं, निरंकारी सिखों के द्वारा नहीं, सैनिक के द्वारा नहीं, सिर्फ और सिर्फ नामधारी सिखों के द्वारा ही इसमें सहयोग किया गया था, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता जो है कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था? नेता जो थे कुंवर सिंह थे, वो आरा के जगदीशपुर से थे, नहीं आरा के जगदीशपुर से, जगदीशपुर से थे, जमींदार थे, ठीक है। अब इनकी हत्या की बात हो रही है, यानी कि इनका सॉरी देहांत हो गया था, मृत्यु हो गई थी, कब हो गई थी? तो ये इनकी जो मृत्यु हुई है 9 मई उन्नीस अठारह सौ अंठावन ईस्वी को मृत्यु हुई है। कब हुई है? 9 मई अठारह सौ अंठावन ईस्वी को इनकी मृत्यु हुई है। आगे बढ़ते देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है, कहता है अंग्रेज, अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस से चलने वाले एनफील्ड राइफल कब शामिल किया गया था? ये एनफील्ड राइफल को कब शामिल किया गया था? तो एनफील्ड राइफल को जनवरी अठारह सौ सत्तावन में शामिल किया गया था। जनवरी अठारह सौ सत्तावन में इसको शामिल किया गया था और इसी के मतलब विरोध में जो है आपको मार्च में जाकर के विद्रोह शुरुआत होती है, मार्च में 10 मार्च से, ठीक है, विद्रोह की शुरुआत होती है। आइए अठारह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन करने के लिए जो है नए यानी भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है? तो याद रखिएगा पील आयोग जो है ये आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने के लिए भारतीय लोगों का ही सहयोग लिया गया था और भारतीय लोग ही जो है भारतीयों को दबाने में मदद किए थे। तो पील आयोग है, पील कमेटी है, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति विद्रोह में उर्दू कवि कौन थे? तो उर्दू कवि कौन थे? तो उर्दू कवि उस समय के मिर्जा गालिब थे। कौन थे? मिर्जा गालिब, याद रखेंगे मिर्जा गालिब जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय उर्दू के कवि थे। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कहता है, देखिए कि निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन की अगर हम बात करें तो जो मौलवी अहमदुल्लाह शाह थे ये सबसे बड़े दुश्मन माने जाते थे, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सबसे बड़े दुश्मन अगर कोई था तो मौलवी अहमदुल्लाह शाह था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी वन क्या कहता है, जगदीशपुर के राजा थे। जगदीशपुर के कौन राजा थे? तो वीर कुंवर सिंह राजा थे। वीर कुंवर सिंह की मृत्यु अभी आपने देखा नौ मई, नौ मई अठारह सौ अंठावन को इनकी मृत्यु हुई थी। और ये जो है जगदीशपुर कहाँ है? तो बिहार के आरा में है। बिहार में जो है जगदीशपुर से बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व इन्हीं के द्वारा किया गया था, वीर कुंवर सिंह के द्वारा ही, ठीक है। आगे बढ़िए, देखिए अगला सवाल क्या कहता है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? तो जस्ट आप अभी अभी जस्ट आपने देखा कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? वीर कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो अठारह सौ सत्तावन का, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है सफल रहने का मुख्य वजह क्या था? तो हिंदू मुस्लिम की एकता में कमी, जी नहीं, ये कमी नहीं था। दूसरा देखिए किसी सामान्य योजना और केंद्रीकरण संगठन की कमी, तो ये आप यहाँ पर देखिए स्पष्ट रूप से कह सकते हैं कि सही तरीके से योजनाबद्ध तरीके से कार्य नहीं किया गया था और संगठन जो है पूरी तरीके से मजबूत नहीं था। संगठन मजबूत नहीं मतलब सब अलग-अलग जगहों से, अलग-अलग क्षेत्रों से अलग-अलग लोग जो है उठ करके और सीधा युद्ध में भाग ले लिए थे, ठीक है। तो ये क्रांति में आ, मतलब भाग ले लिए थे। तो ये इस वजह से सभी लोग अगर इकट्ठा होकर के अगर करते तो, तो बहुत बड़ा आंदोलन हो सकता था। आंदोलन तो हुआ ही, लेकिन उसमें सफलताएँ नहीं के बराबर मिली। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन यानी विद्रोह, विद्रोह एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? किसने कहा कि यह एक षड्यंत्र है, किसने कहा था? तो जेम्स आउट्रम व डब्ल्यू टेलर जो थे, इन्होंने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का, का जो विद्रोह है वह एक षड्यंत्र है, मात्र षड्यंत्र है, ठीक है, जेम्स आउट्रम और टेलर के द्वारा कहा गया था। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित वर्गों में निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था? देखिए खेतिहर मजदूर तो भाग लिया ही लिया था, साहूकार भाग नहीं लिया था, ठीक है। दूसरा देखिए कृषक, कृषक भी भाग लिया था, और कौन भाग नहीं लिया? तो जमींदार भाग नहीं लिया था, ठीक है, तो जमींदार भाग नहीं लिया था। कुल मिलाकर अगर देखें तो दो और चार आपको जो है भाग नहीं लिया था। कौन भाग नहीं लिया था? दो और चार आपका भाग नहीं लिया था, मतलब साहूकार भाग नहीं लिया था, साहूकार भाग नहीं लिया था और जमींदार भाग नहीं लिया था, बाकी लोग भाग लिए थे। आइए अठारह सौ सत्तावन में किसने, किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो मुख्यालय कौन बना सकता है? जो उस समय के वाइसराय थे, ठीक है, वही नहीं बना सकते हैं, ठीक है, जो उस समय के वाइसराय होंगे। तो कौन था उस समय के वाइसराय? तो लॉर्ड कैनिंग जो थे उस समय के तत्कालीन जो है गवर्नर जनरल थे, गवर्नर जनरल थे। तो गवर्नर जनरल होने की वजह से इन्होंने जो है तत्कालीन मुख्यालय, आपातकालीन मुख्यालय इलाहाबाद को बनाया था। आइए देखिए अगला है गढ़, एक गडकरी विद्रोह इसमें आ गया है, अठारह सौ चौवालीस में हुआ था गडकरी विद्रोह। यह जो है इसका मुख्य केंद्र कहाँ था? तो यह मुख्य केंद्र आपको कोल्हापुर था। गडकरी विद्रोह का मुख्य केंद्र कहाँ था? कोला, कोल्हापुर था। आइए अगला देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है उस विद्रोह का यानी बरेली में, बरेली के विद्रोह का नेता कौन था? बरेली के विद्रोह में खान बहादुर जो है, खान बहादुर थे। कौन थे? खान बहादुर खान आपको बरेली के विद्रोह के नेता थे। आइए आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन में किसने भाग नहीं लिया था? देखिए तात्या टोपे तो भाग लिए ही लिए थे, लक्ष्मीबाई भी भाग लिए, बहादुर शाह जफर भी भाग लिए थे दिल्ली से, लेकिन भाग नहीं लिए थे तो भगत सिंह। चूँकि भगत सिंह लोग जो है ये लोग बाद में, बहुत ही बाद में इन लोगों ने, मतलब इनका जन्म ही बाद में हुआ, तो मान लीजिए संघर्ष तो बाद में ही नहीं करेंगे। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों से संघर्ष किया? किसने अंग्रेजों से संघर्ष किया? अब चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, यहाँ पर देख लीजिए। तो चार ऑप्शंस में कौन सही है ये देखना है। क्या चंद्रशेखर आजाद? जी नहीं। रामप्रसाद बिस्मिल? जी नहीं। तो कौन हो जाएंगे? शहादत खां। बिल्कुल यही आपका सही जवाब होगा। शहादत खान जो है ये आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में विद्रोह लिए थे और माखनलाल चतुर्वेदी भी भाग नहीं लिए थे। ये लोग बाद में, बाद में चल करके जो है सो ये लोग स्वतंत्रता संग्राम में संग्राम को आगे बढ़ाए थे। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालिक कारण क्या था? तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का प्रमुख और तत्कालीन कारण अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह था। संदेहास्पद था ना, पूरी तरीके से अगर देखें तो संदेह के वजह से यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी।
देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, अठारह सौ सत्तावन में भारत में हुए विद्रोह का एक नेता तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? अगर बात करें तात्या टोपे का मूल नाम, तो इनका मूल नाम था रामचंद्र पांडुरंग। क्या नाम था? मूल नाम जो है तात्या टोपे का रामचंद्र पांडुरंग था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इन कथनों पर विचार कीजिए। ये कथन बहुत सारे दिए गए हैं, देख लीजिए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन क्रांति की शुरुआत एक सैन्य विद्रोह के रूप में हुई है। पहला कहता है सैन्य विद्रोह के रूप में हुई। दूसरा कहता है कि कालांतर में इसका स्वरूप बदलकर ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध एक जनव्यापी विद्रोह के रूप में कहा हो गया, जिसे भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा गया। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? अगर देखा जाए तो दोनों के दोनों कथन सही हैं, है कि नहीं? दोनों के दोनों कथन सही हैं। पहला हो गया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में की शुरुआत जो है सैनिक विद्रोह से हुई थी। बिल्कुल जो मंगल पांडे थे वो सैनिक थे। उसके बाद वहाँ से देखिए कालांतर में इसका रूप बदल करके ब्रिटिश सत्ता का जो है विरुद्ध जनव्यापी विद्रोह के रूप में ये हो गया। तो बिल्कुल बाद में जनव्यापी आंदोलन हो गया, जनव्यापी विद्रोह हो गया और यह भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है। तो ये आपका पहला और दूसरा दोनों सही है। आइए अगला देखिए, किस इतिहासकार ने लिखा कि तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न तो प्रथम, न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था। यानी किसने कहा, किसने कहा कि तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम, यानी कुछ लोगों के द्वारा कहा गया कि यह प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम है, ये न तो प्रथम था और न ही राष्ट्रीय था और न ही स्वतंत्रता संग्राम था। यानी न प्रथम भी था, न राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था, न स्वतंत्रता संग्राम था, कुछ नहीं था। ये कहा था सी आर मजूमदार ने। किसके द्वारा कहा गया था? सी आर मजूमदार के द्वारा कहा गया था। आइए नेक्स्ट देखते हैं, मेरठ में जो विद्रोह का आरंभ हुआ था कब से हुआ था? तो मेरठ में विद्रोह का आरंभ कई बार हमने कहा था 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को हुआ था। मेरठ में कब हुआ था? 10 मई अठारह सौ सत्तावन को, अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। ठीक है, आइए बढ़ते हैं आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए 36 कहता है कि अठारह सौ सत्तावन के समसामयिक जो समकालीन इतिहासकार कौन-कौन से थे? तो ये यहाँ चार ऑप्शंस दिए गए हैं। देखिए मुंशी जीवनलाल, दुर्गादास बंदोपाध्याय, सैयद अहमद खां और मोइनुद्दीन। तो ये चारों के चारों जो है अठारह सौ सत्ता-, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो है ये लोग एक्टिव थे, ये लोग इतिहासकार के रूप में जाने जाते हैं। चारों के चारों सही हैं। आगे देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन कहता है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? मित्र के धोखा के वजह से अंग्रेजों ने बंदी बना लिया और मार भी दिया। किनको? तो ये तात्या टोपे, जिनका मूल नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग। रामचंद्र पांडुरंग, ये इन्हीं को बंदी बना लिया था। अब देखिए सन अगला है निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? सब देखिए झांसी, चित्तौड़, जगदीशपुर, लखनऊ। कौन नहीं था? तो बिल्कुल याद रखिएगा चित्तौड़ नहीं था। झांसी से रानी लक्ष्मीबाई थी, जगदीशपुर से आपने देखा ही है कि कौन थे, तो आपके वीर कुंवर सिंह थे, और लखनऊ से, लखनऊ से बेगम हजरत महल थी। तो कुल मिलाकर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय में चित्तौड़गढ़ जो है, चित्तौड़ जो है ये आपका बच गया था।
अगला देखिए उनचालीस नंबर कहता है, प्रारंभिक राष्ट्रीय आंदोलन की आधारभूत कमजोरी उसका सीमित सामाजिक आधार था। आर यहाँ पर देखिए ए था वो और आर कहता है यह यह इसमें सम्मिलित होने वाले सामाजिक समूहों के संकीर्ण हितों के लिए लड़ता था। अब कहता है ए और आर दोनों सही है, आर ए का स्पष्टीकरण भी करता है। ए और आर दोनों सही है किंतु ए आर के स्पष्टीकरण नहीं करता है। ए ए सही है किंतु आर गलत है, बिल्कुल सही बात है, आपका सी आंसर सही हो जाएगा। क्योंकि देखिए पहला सही है, जो प्रारंभिक राष्ट्रीय आंदोलन के आधारभूत कमजोरी उसकी सीमित सामाजिक आधार था, ठीक है, सीमित यानी छोटा सा आधार था, ठीक है। उसके बाद है इसमें सम्मिलित होने वाले सामाजिक समूह के संकीर्ण हितों के लिए लड़ता था। तो ये संकीर्ण हित के लिए थोड़े लड़ाई था, लड़ाई था बहुत मतलब पूरे पूरे समाज के लिए था, पूरे देश के लिए लड़ाई था, ठीक है, इसलिए ए सही है और आर गलत है, संकीर्ण नहीं। लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए, इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से भिड़ नहीं पाए, यानी इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से भिड़ा नहीं पाए। निम्नलिखित में से कौन सी एक घटना से एचिसन ने इस कथन का संबंध है? एचिसन के द्वारा जो ये कथन दिया गया है किस घटना से है? तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है, जो अठारह सौ सत्तावन का जो विप्लव है, इसी से संबंधित है। तो बिल्कुल यदि आप प्रधान शिक्षक प्रधानाध्यापक की तैयारी कर रहे हैं, यदि आप चाहते हैं कि यदि आपके बच्चे सी टी टी वगैरह की कोई तैयारी कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से सारे मटेरियल के साथ लाइव क्लास यदि करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करिए और जानकारी प्राप्त करिए। चलिए साथियों, वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा सा लाइक करिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।